Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
Poonch जिले के करमारा सेक्टर में एक बार फिर pakistan ने ceasefire का उल्लंघन किया है। आज सुबह भी pakistan ने करमारा सेक्टर में भारी गोलाबारी की। pakistan की इस नापाक हरकत का भारतीय सेना ने भी मुंह तोड़ जवाब दिया है। चौबीस घंटों के भीतर pakistan की तरफ से तीसरी बार ये गोलाबारी की गई है। इससे पहले यहां ही pakistan की जो सेना है उसकी फायरिंग में सेना का एक जवान शहीद हो गया था और एक पोर्टर की भी मौत हो गई थी।
जम्मू कश्मीर के पुलवामा के त्राल में कुछ आतंकियों ने गश्त लगा रहे सुरक्षा बल पर फ़ायरिंग की। हालांकि सुरक्षा बल पर हमले को अंजाम देने के बाद आतंकी मौके से भागने में कामयाब हो गए। इस घटना के बाद सुरक्षा बल ने पूरे इलाके को घेर लिया है और आतंकियों की धरपकड़ के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है।
हनीप्रीत ने हरियाणा पुलिस की पूछताछ में अहम राज उगले हैं। पूछताछ में पुलिस को हनीप्रीत की उस डायरी के बारे में भी पता चला है जिसमें डेरे से जुड़े कई राज बंद हैं। हनीप्रीत ने पुलिस को बताया कि उसका मोबाइल और लैपटॉप डेरा की चेयरपर्सन विपासना के पास है। हनीप्रीत ने छब्बीस अगस्त को सिरसा जाकर अपना मोबाइल और लैपटॉप विपासना के पास रख दिया था। हनीप्रीत के मोबाइल और लैपटॉप के सामने आने से डेरे से जुड़े कई और चौंकाने वाले सच सामने आ सकते हैं। इस बीच आज हनीप्रीत को कोर्ट में पेश किया जाएगा। बताया जा रहा है कि एस I T Honeypreet की पुलिस रिमांड बढ़ाए जाने की मांग करेगी।
डेरा सच्चा सौदा की चेयरपर्सन विपसना को एक बार फिर हरियाणा पुलिस की एस I T ने पेश होने के लिए तीसरा नोटिस जारी किया है। एस I T ने विपसना को आज फिर पूछताछ के लिए बुलाया है। इससे पहले भी दो बार बुलाने पर विपसना पूछताछ के लिए पेश नहीं हुई थी। हालांकि तीसरी बार नहीं आने पर विपसना इंसा की मुश्किल बढ़ेगी। जांच में शामिल नहीं होने पर हरियाणा पुलिस पंचकुला जिला अदालत में विपसना का गिरफ्तारी वारंट लेने के लिए अर्जी लगा सकती है।
गाजियाबाद के डासना जेल में पिछले चार सालों से बंद नुपुर और राजेश तलवार की आज रिहाई हो सकती है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने नौ साल पुराने आरुषि हत्याकांड मामले में तलवार दंपति को आरोपों से बरी कर दिया है। इससे पहले सी बी आई की विशेष अदालत ने तलवार दंपति को आरुषि हत्या मामले में दोषी करार देते हुए उम्र कैद की सजा सुनाई थी, लेकिन सबूतों के अभाव में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कल दोनों को ही बरी कर दिया था।
पटाखा बिक्री से रोक हटाने की कारोबारियों की मांग पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। पटाखा कारोबारियों की दलील है कि उन्होंने बैन के पहले से भी लाखों रुपए के पटाखे खरीद लिए थे। साथ ही कारोबारियों का कहना है कि किसानों का पराली जलाना और दिल्ली एन सी आर में वाहनों की संख्या भी बढ़ते प्रदूषण की एक बड़ी वजह है। सुप्रीम कोर्ट ने बढ़ते प्रदूषण के मद्देनजर दिल्ली एन सी आर में एक नवंबर तक पटाखों की बिक्री का रोक लगा रखी है।
एक दुकान में चार या पाँच लाख का माल लेके भी पड़े थे। ये सुप्रीम कोर्ट ने जब ये फैसला किया है तो लाइसेंस सबको दे दो, हमारे पास सबके रिकॉर्ड है, मेरे पास पर्ची भी है लाइसेंस की। हमने अट्ठाईस परसेंट जी एस टी लगवा कर माल ले लिया है, अब ये माल हम कहाँ रखेंगे?
केंद्रीय मंत्री उमा भारती के मुताबिक महात्मा गांधी की मौत से कांग्रेस को फायदा पहुंचा जबकि देश को नुकसान हुआ। उमा भारती ने यह बात बीजेपी की गुजरात गौरव यात्रा के दौरान कही, जिसके बाद कांग्रेस ने उमा भारती को जवाब दिया कि किसी की मौत पर राजनीति नहीं करते, मौत पर राजनीति करने का काम बीजेपी करती है।
हम आज तक झेल रहे हैं इस दंश को, और देश को बहुत नुकसान हुआ, हमें बहुत नुकसान हुआ, संघ को और जनसंघ को, देश को बहुत नुकसान हुआ। गांधी जी की हत्या का फायदा तो सिर्फ कांग्रेस को हुआ।
जो किसी के मृत्यु पर राजनीति करे वो कांग्रेस का वो डी एन ए में नहीं है। दूसरी बात ये कि गांधी के नाम पर उमा भारती जी अनाप शनाप उसके मुंह में डाल रही है, वो गलत है।
यू पी के बांदा से बीजेपी विधायक ब्रजेश प्रजापति ने विवादित बयान दिया है। ब्रजेश प्रजापति के मुताबिक अगर दिवाली पर जलने वाले पटाखों से ध्वनि प्रदूषण होता है तो मस्जिदों से जो लाउडस्पीकर लगाकर नमाज पढ़ी जाती है उसे भी बंद करा देना चाहिए। ब्रजेश प्रजापति ने कहा कि भारत एक हिंदू राष्ट्र है और पटाखों पर बैन लगने की वजह से हिंदुओं की भावना आहत हुई है।
आखिरकार मस्जिदों में लाउड स्पीकर पर बैन क्यों नहीं लगाया जाता है? उस पर भी लगना चाहिए, वो भी तो ध्वनि प्रदूषण फैला रहा है।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज से दो दिनों के गुजरात दौरे पर हैं। योगी आदित्यनाथ यहां गुजरात गौरव यात्रा में शामिल होंगे और इस दौरान कई जनसभाओं को भी संबोधित करेंगे। मुख्यमंत्री योगी सूरत में उत्तर भारतीय उद्योग परिसंघ के साथ बैठक भी करेंगे। योगी आदित्यनाथ बीजेपी के स्टार प्रचारकों में से एक हैं और बतौर मुख्यमंत्री उनकी लोकप्रियता को देखते हुए पार्टी विधानसभा चुनाव में कई शहरों में उनके दौरे कराने की तैयारी कर रही है।
दाऊद के भाई इकबाल कास्कर के व्यापारी से जबरन उगाही मामले में एंटी एक्सटॉर्शन सेल को बड़ी कामयाबी मिली है। सेल ने ज्वेलर से जबरन वसूले कुछ गहने एक बार गर्ल के पास से बरामद किए हैं। पूछताछ में इस महिला ने बताया कि उसे ये गहने इकबाल कास्कर ने दिए थे। इसके अलावा क्राइम ब्रांच ने बीस तोले के सोने के गहने मलाड के एक ज्वेलर के पास से बरामद किए हैं। बताया जा रहा है कि इकबाल कास्कर के इशारे पर मुमताज ने ये गहने बेचे थे।
पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम और वरिष्ठ वकील प्रशांत भूषण समेत राजनीति, मानवाधिकार और फिल्म जगत सहित इक्यावन जानी मानी हस्तियों ने रोहिंग्या मुसलमानों को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखा है। पत्र में पीएम मोदी से भारत में रह रहे चालीस हजार रोहिंग्या मुसलमानों को लेकर बड़ा कदम उठाने की मांग की गई है। इस पत्र में संविधान के आर्टिकल इक्कीस का हवाला देते हुए ये कहा गया है कि भारत की धरती पर सभी को अपना जीवन जीने का अधिकार है, फिर चाहे वो मूल रूप से किसी भी देश का रहने वाला क्यों ना हो।
दिल्ली के नरेला में बाइक सवार बदमाशों ने दो सगे भाइयों को गोली मार दी। हमले में एक भाई की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि दूसरा अस्पताल में भर्ती है। बदमाशों ने पहले दोनों भाइयों से उनका बैग छीनने की कोशिश की और नाकाम होने पर उन्होंने गोली चला दी। बताया जा रहा है कि जिस वक्त हमला हुआ, दोनों भाई चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास से लौट रहे थे और उनके पास बही खातों से भरा बैग था।
हरियाणा के रेवाड़ी में यूरो इंटरनेशनल स्कूल के दो बच्चों को जूते से बेरहमी से पीटने का वीडियो सामने आया है। आरोप है कि स्कूल के टीचर ने दोनों बच्चों की किसी बात को लेकर बेरहमी से पिटाई कर दी। स्कूल के प्रिंसिपल का यह कहना है कि बच्चों के परिजनों ने पुलिस में शिकायत करने से इनकार कर दिया था, जिसके बाद उन्होंने बाल कल्याण विभाग को घटना की जानकारी दी और साथ ही प्रशासन को इस मामले से अवगत कराया।
चीन pakistan आर्थिक गलियारे सी पी ई सी पर अमेरिका की चिंताओं को खारिज करते हुए pakistan के गृह मंत्री एहसान इकबाल ने कहा कि वॉशिंगटन को इस मल्टी बिलियन परियोजना को भारत के नजरिए से नहीं देखना चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसा मंच सुलभ कराएगा जो सबको फायदा पहुंचाएगा। इकबाल ने अपने बयान में कहा कि सी पी ई सी दक्षिण और मध्य एशिया, पश्चिमी और अफ्रीकी देशों को आर्थिक गलियारे के माध्यम से भौगोलिक तौर पर जोड़ने के लिए एक मंच उपलब्ध कराएगा। पचास अरब अमेरिकी डॉलर की लागत वाला सी पी ई सी pakistan अधिकृत kashmir पी ओ के से होकर गुजरेगा, जिसको लेकर भारत ने चीन को अपने विरोध के बारे में बता दिया है।
अमेरिका और इजराइल ने गुरुवार को ऐलान किया कि वो संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन से अलग हो जाएगा। अमेरिका ने यूनेस्को पर इजराइल विरोधी रुख रखने का आरोप लगाया है। अमेरिका का संयुक्त राष्ट्र की इस एजेंसी से अलग होने का फैसला इकतीस दिसंबर दो हज़ार अठारह से प्रभावी होगा। तब तक वो यूनेस्को का पूर्णकालिक सदस्य बना रहेगा। इससे फंड की कमी से जूझ रहे यूनेस्को की परेशानियां और बढ़ सकती है। इस संगठन को दिए जाने वाले अमेरिकी फंड पर राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप नाराजगी जताते रहे हैं। यूनेस्को को अमेरिका से हर साल आठ करोड़ डॉलर यानी करीब पाँच सौ बीस करोड़ रुपए की मदद मिलती है। यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में है। संयुक्त राष्ट्र का ये संगठन उन्नीस सौ छियालीस से काम कर रहा है।
मुंबई के लिबर्टी सिनेमा से जियो मामी फेस्टिवल की शुरुआत हो गई। फेस्टिवल की शुरुआत रिलायंस फाउंडेशन की चेयरपर्सन नीता अंबानी की स्पीच से हुई। साथ ही मुकेश अंबानी और आकाश अंबानी ने भी फेस्टिवल में शिरकत की। इनके साथ साथ फिल्मी जगत के आमिर खान, जायरा वसीम समेत कई सितारे भी जियो मामी फेस्टिवल में नजर आए, जहां अदिति राव हैदरी और कुणाल कपूर ने होस्टिंग की कमान संभाली।
आज हैदराबाद में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीसरा और सीरीज का आखिरी और निर्णायक मैच खेला जाएगा। टी ट्वेंटी सीरीज में दोनों ही टीमें एक एक मैच जीतकर बराबरी पर हैं। अब भारत और ऑस्ट्रेलिया दोनों की निगाह सीरीज अपने नाम करने पर लगी हुई है। रांची में खेला गया पहला मैच भारत ने जीता था, जबकि गुवाहाटी में खेला गया दूसरा मैच ऑस्ट्रेलिया के नाम रहा था। हालांकि आज के मैच पर बारिश का खतरा मंडरा रहा है।
मौसम विभाग ने इस दौरान बारिश होने का पूर्वानुमान लगाया है। तो उधर तेज गेंदबाज आशीष नेहरा ने अभी तक इस सीरीज में एक भी मैच नहीं खेला। कोहली इस मैच में नेहरा को मौका दे सकते हैं। नेहरा ने नवंबर में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है।
चीन में इन दिनों लीशान पहाड़ पर्यटकों की पसंदीदा जगह बन गया है, क्योंकि इस पहाड़ के इर्द गिर्द बादलों की ऐसी चादर छा गई है जो किसी समंदर की लहरों जैसी दिख रही है। उत्तरी चीन की योनचांग सिटी में मौजूद इस लीशान पर्वत श्रृंखला को देखने खूब पर्यटक आ रहे हैं और यहां आकर वो खुद को स्वर्ग में खड़ा महसूस कर रहे हैं। बादलों की खूबसूरती में लोग एक दूसरे के साथ तस्वीरें खिंचवा रहे हैं। लीशान पर्वत की चोटी समुद्र तट से तेईस सौ मीटर की ऊंचाई पर है।
और इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है, पवन शर्मा ये खबर हम तक पहुंचा रहे हैं। सुरक्षा एजेंसियों ने एक बड़ा अलर्ट जारी किया है। सुरक्षा एजेंसियों के मुताबिक आतंकियों का एक ग्रुप गुलमर्ग के रास्ते घुसपैठ कर kashmir पहुंच गया है। सूत्रों के मुताबिक बारह आतंकियों ने घुसपैठ की है। ये सभी आतंकी तीन चार ग्रुप में बटे हुए हैं। इन आतंकियों की योजना kashmir में बड़ा हमला करने की है। ये आतंकी हिजबुल मुजाहिदीन के पूर्व कमांडर जाकिर मूसा से मुलाकात कर चुके हैं। ये भी बताया जा रहा है कि जाकिर ने ही इन आतंकियों को स्थानीय मदद मुहैया कराई है। क्या और जानकारी मिल पा रही है और किस तरह के इनपुट्स मिले हैं, जानने के लिए सीधे बात करते हैं पवन से। पवन, क्या और इनपुट्स मिले हैं, साथ ही इन इनपुट्स के बाद अब किस तरह की मुस्तैदी देखी जा रही है, कितने ये ग्रुप से, पूरी जानकारी विस्तार से चाहेंगे।
हाँ बिल्कुल, ये एक बारह आतंकियों का है जो बिल्कुल विदेशी आतंकी है और सीमा पार से इन्होंने एक महीने के भीतर ही घुसपैठ की है। जो जो इलाका हम कहें कि बड़गाम से पहली बार घुसपैठ हुई है, जो गुलमर्ग से पहली बार घुसपैठ करके पहुंचे हैं बड़गाम जिले में, और बड़गाम का ही खान साहिब इलाका है, वहां पर जाकिर मूसा से इनकी मीटिंग्स भी हो गई हैं आतंकियों की, और तीन तीन और चार चार के ग्रुप में आतंकियों को बांटा गया है। और जाकिर मूसा ने इनको सभी को ये निर्देश भी दिए हैं कि वो अपने सिम कार्ड जो हैं वो डिस्ट्रॉय कर दें ताकि ट्रैप में ना आ सके, और लोकल जो सहायता है वो भी जाकिर मूसा की तरफ से ही इनको मुहैया करवाई गई है। एजेंसियों का ये भी कहना है कि बारह आतंकी जो घुसपैठ कर पहुंचे हैं, इनका टारगेट जो है वो kashmir में बहुत से सैन्य ठिकाने, पुलिस स्टेशन या फिर प्रमुख व्यक्ति हो सकते हैं, क्योंकि ये सभी लोग जो हैं ये जाकिर मूसा के अंडर ही काम करने वाले हैं। और इस समय kashmir में जब इनकी सूचना मिल चुकी है तो पूरे इलाके सिक्योरिटी जो है वो कड़ी की गई है। खास करके बड़गाम का जो इलाका है, आजादी बाग जो इलाका, अर्जी बाग जंगल जो फॉरेस्ट पड़ते हैं, वहां पर भी सिक्योरिटी फोर्सेस ने इन आतंकियों की सूचना के बाद बड़े पैमाने पर अपनी कार्रवाई शुरू की हुई है, लेकिन अभी तक कोई सफलता नहीं मिल पाई है। लेकिन ये बारह के बारह आतंकी इस समय kashmir में है और जाकिर मूसा के संपर्क में है।
बिल्कुल, तो पवन हमें इस बाबत विस्तार से जानकारी दे रहे हैं। लेकिन पवन, अगर जिस इलाके की बात आप यहाँ पर कर रहे हैं, काफी दिनों बाद देखी गई है इस तरह से घुसपैठ।
हाँ बिल्कुल, देखिए गुलमर्ग से काफी पहले, काफी काफी हम बात करें तो कई साल पहले इस तरह की इन्फिल्ट्रेशन के अटेम्प्ट होते थे, लेकिन जब वो एरिया शांत होने के बाद जो पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी I S A है तो उसने उसी इलाके में इन्होंने पूरा वो ट्रैप लगाया हुआ था और इसी इलाके से घुसपैठ करवाई है। मतलब कि गुलमर्ग के रास्ते घुसपैठ करके जो आतंकी हैं ये अर्जी फॉरेस्ट के इलाके से निकलकर बड़गाम पहुंचे हुए हैं। तो गुलमर्ग से पहली बार घुसपैठ हो रही है काफी समय के बाद, चिंता का विषय जरूर है, लेकिन इस समय आतंकी श्रीनगर शहर बड़गाम में है और जाकिर मूसा से उनकी लगातार बयान कर बड़गाम पहुंचे हुए हैं। तो गुलमर्ग से पहली बार घुसपैठ हो रही है काफी समय के बाद, चिंता का विषय जरूर है, लेकिन इस समय आतंकी श्रीनगर शहर बड़गाम में है और जाकिर मूसा से उनकी लगातार बैठक भी खान साहिब इलाके में हो रही है और मूसा की भी जो मौजूदगी है वो इसी इलाके में दर्शाई जा रही है। तो बहुत जल्द सुरक्षा एजेंसियां जो है उन्होंने अपने पैमाने पर अपने स्तर के ऊपर पूरे इलाके में जो सर्च ऑपरेशन शुरू किया है, हो सकता है कि ये उनके भी ट्रैप में जल्द आ जाए।
शुक्रिया पवन। एक और बड़ी खबर रिफत अब्दुल्ला इस वक्त हम तक पहुंचा रहे हैं। दूसरी ओर जम्मू कश्मीर के पुलवामा के त्राल में कुछ आतंकियों ने गश्त लगा रहे सुरक्षा बल पर फ़ायरिंग कर दी। हालांकि सुरक्षा बल पर हमले को अंजाम देने के बाद आतंकी मौके से भागने में कामयाब हो गए हैं। इस घटना के बाद सुरक्षा बल ने पूरे इलाके को घेर लिया है और आतंकियों की धरपकड़ के लिए सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। रिफत और जानकारी दे रहे हैं। रिफत, क्या कुछ अभी तक सफलता मिल पाई है? क्या ये सर्च ऑपरेशन अब भी जारी है?
देखिए हिमानी, ये एक एरिया है त्राल में, सीर इसे कहते हैं, और ये एक फॉरेस्ट एरिया है और वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस को पता चला था कि इस एरिया में मिलिटेंट छुपे हुए हैं। उन्होंने कॉर्डन करने की कोशिश की, लेकिन मिलिटेंटों ने सिक्योरिटी फोर्सेस पर दूर से ही फायरिंग की और वहां से भाग निकलने में कामयाब हो गए। हालांकि सिक्योरिटी फोर्सेस अभी भी वहां ही उस एरिया में है, उनकी तलाश जारी है, लेकिन जो हमें सूत्र बता रहे हैं उन्होंने पहले ही फायरिंग की सिक्योरिटी फोर्सेस पे और उसके बाद जो है मिलिटेंट शायद भाग निकलने में कामयाब हो गए, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस को वहां पे इनपुट्स थे कि इस एरिया में मिलिटेंट छुपे हुए हैं और ऐसा साबित भी हुआ क्योंकि फायरिंग जो मिलिटेंटों ने की और उसके बाद भाग गए। तो ऐसे में ये कहा जा सकता है कि जो कॉर्डन का इरादा था सिक्योरिटी फोर्सेस का पूरे एरिया का करने का, शायद वो नहीं कर पाए। हिमानी।
शुक्रिया रिफत। एक और बड़ी खबर पवन शर्मा इस वक्त हम तक पहुंचा रहे हैं। pakistan ने एल ओ सी के पास एक बार फिर से ceasefire का उल्लंघन किया है। poonch के करमारा इलाके में pakistan की ओर से भारी फायरिंग हो रही है। चौबीस घंटे के भीतर देखें तो pakistan की ओर से ये तीसरी बार है जब फायरिंग की जा रही है। उधर भारत भी pakistan की फायरिंग का मुंह तोड़ जवाब दे रहा है। कल pakistan की फायरिंग में एक भारतीय जवान शहीद हो गया था, जबकि पांच जवान pakistan की फायरिंग में घायल हुए थे।
pakistan ने एक बार फिर ceasefire का उल्लंघन किया है। poonch का खड़ी करमाड़ा इलाका है, जहां पर पिछले चौबीस घंटे में तीसरी बार ceasefire का उल्लंघन किया गया है। कल इस पूरे इलाके में pakistan की हैवी शेलिंग और हैवी फायरिंग में एक जवान शहीद हुआ था, एक पोर्टर मारा गया था, जबकि पांच जवान घायल हुए थे। लेकिन रात को लगभग ग्यारह बजे के करीब फायरिंग रुक गई थी, लेकिन सुबह फिर pakistan ने फायरिंग शुरू कर दी है। पूरे इलाके में सेना की पोस्टों को टारगेट किया जा रहा है, सिविलियन इलाकों में मोर्टार शेलिंग की जा रही है, जबकि भारतीय सेना की तरफ से भी पाकिस्तानी सेना को मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है। फायरिंग अभी भी जारी है। सुबह लगभग सात बजे के करीब heavy shelling, heavy firing Pakistan की तरफ से शुरू की गई थी। पूरे इलाके में जो सीमावर्ती लोग हैं उनको अलर्ट पर रखा गया है। प्रशासन ने आदेश दिया है कि अगर ज़्यादा शेलिंग होती है तो इन लोगों को रेस्क्यू करना पड़ेगा। Pawan Sharma, Jammu, news eighteen India.
Arushi हत्याकांड में इलाहाबाद हाई कोर्ट से बरी होने के बाद गाजियाबाद की डासना जेल से तलवार दंपति की रिहाई आज हो सकती है।
पटाखों की बिक्री पर पाबंदी के फैसले को वापस लेने की कारोबारियों की याचिका पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई।
देशद्रोह की आरोपी हनीप्रीत ने रिमांड खत्म होने के ठीक पहले विपसना को डायरी, लैपटॉप और मोबाइल देने का खुलासा किया।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दो दिनों के गुजरात दौरे पर बीजेपी की गुजरात गौरव यात्रा में शामिल होकर कर कई जनसभाएं भी करेंगे।
गुलमर्ग के रास्ते घुसपैठ कर kashmir पहुंचे बारह आतंकी बड़ा हमला करने की फिराक में हैं।
महात्मा गांधी की हत्या से कांग्रेस को फायदे वाले बयान पर केंद्रीय मंत्री उमा भारती पर कांग्रेस ने पलटवार किया।
जो किसी के मृत्यु पर राजनीति करें वो कांग्रेस का वो डी एन ए में नहीं है।
चीन pakistan आर्थिक गलियारे पर अमेरिका की चिंताओं को खारिज करते हुए pakistan के गृह मंत्री एहसान इकबाल ने कहा कि वॉशिंगटन को भारत के नजरिए से नहीं देखना चाहिए।